हंगामे के चलते ग्राम पंचायत कुरावल में कोटे का चयन हुआ स्थगित। विकासखंड बेलघाट की ग्राम सभा कुरावल में शनिवार को कोटे का चयन ग्रामीणों के हंगामे के चलते स्थगित हो गया। जिलाधिकारी गोरखपुर के निर्देश पर शनिवार को विकासखंड बेलघाट की ग्राम सभा कुरावल में 5 सितंबर को कोटे का चयन होना सुनिश्चित था। निर्धारित तिथि पर कोटे के चयन के लिए विकासखंड बेलघाट से एडीओ आईएसपी चंद्रभान मौर्य के नेतृत्व में एक टीम बनाई गई थी, जिसमें ग्राम विकास अधिकारी शत्रुघ्न चंद, मुदस्सिर खान, सच्चिदानंद शर्मा के साथ साथ रोजगार सेवक अभिमन्यु एवं सफाई कर्मी रविंद्र एवं रामकेश शामिल थे। कोटे का चयन स्थल गांव में स्थित परमेश्वरी दयाल इंटर कॉलेज में रखा गया था। कोटे के चयन की कार्रवाई शुरू होते ही ग्रामीणों ने हाथ उठाकर कोटे के चयन की कार्रवाई से इनकार कर दिया। ग्रामीणों का कहना था कि दबंगों के गांव में हाथ उठाकर निष्पक्ष चुनाव संभव नहीं है, इसीलिए पर्ची के माध्यम से वोट डालकर चुनाव कराया जाए। ग्रामीणों की इस मांग पर ग्राम विकास अधिकारी शत्रुघ्न चंद खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि जिलाधिकारी का लिखित आदेश मेरे पास है कि कोटे का चयन हाथ उठाकर किया जाएगा। इस पर ग्रामीण भड़क गए। आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया। तूतू मैमे के बीच विकास खंड से आई हुई टीम वापस चली गई। ग्राम सभा कुरावल में कई वर्षों से दूसरे गांव से राशन लेने वाले ग्रामीण एक बार फिर गांव से राशन लेने के मामले में वंचित रह गए। इस संबंध में जब ग्राम प्रधान राजेंद्र सोनकर से बात की गई तो उन्होंने कहा कि जब गांव की सभी जनता पर्ची से वोटिंग कराने की मांग कर रही है तो कर्मचारियों को आपत्ति क्या है। जब भी हमारे गांव में कोटे का चुनाव होगा तो पारदर्शी एवं निष्पक्ष तरीके से पर्ची के माध्यम से ही होगा। गोला तहसील के हाटा बाजार इंटर कॉलेज के प्रबंधक व पूर्व प्राचार्य को पुत्र शोक। आदर्श इंटरमीडिएट कॉलेज व करवल लघु माध्यमिक विद्यालय मझगांवा के प्रबंधक व नेशनल पीजी कॉलेज के पूर्व प्राचार्य बड़हलगंज ब्लॉक के रामकोला गांव निवासी डॉक्टर शिवदत्त तिवारी के पुत्र प्रसिद्ध नारायण तिवारी उर्फ रिंकू 36 साल की आयु में असामयिक मृत्यु रविवार की रात उनके निवास स्थान रामकोला में हो गई। वे पिछले तीन माह से पीलिया रोग होने से बीमार चल रहे थे। इनका इलाज लखनऊ पीजीआई से चल रहा था। मृतक प्रसिद्ध नारायण उर्फ रिंकू तिवारी जवाहरलाल नेहरू स्नातकोत्तर महाविद्यालय महाराजगंज में सहायक लिपिक पद पर कार्यरत थे। उनका दाह संस्कार बड़हलगंज मुक्ति पथ पर सोमवार को किया गया। मुखाग्नि मृतक के एकमात्र पुत्र तेजस्वी त्रिपाठी उर्फ अंश ने दिया। इस दौरान पूर्व मंत्री राजेश त्रिपाठी, पूर्व जिला पंचायत सदस्य Madan Kishore Tiwari, doctor A N Chaubey, Bhajpa नेता मायाशंकर शुक्ल, प्रिंसिपल शैलेश त्रिपाठी, प्रिंसिपल दिनेश त्रिपाठी, प्रवक्ता राधारमण शुक्ल, पूर्व प्रमुख विजय यादव, जय सिंह सहित शिक्षक, चिकित्सक व अन्य लोग उपस्थित थे।
गोला ब्लॉक के ग्राम सभा धौरहरा में विकास कार्य में पाई गई भारी अनियमितता। गोला ब्लॉक के ग्राम सभा धौरहरा में कराए गए विकास कार्य में ग्राम प्रधान व सचिव द्वारा भारी अनियमितता व फर्जीवाड़ा की शिकायत प्राप्त हुई है, जिसके परिप्रेक्ष्य में गांव के ही तारकेश्वर नाथ दुबे ने शपथ पत्र देते हुए जिलाधिकारी महोदय से जांच की मांग की थी। उनके दिए गए शपथ पत्र व आवेदन पर गोला ब्लॉक के बीडीओ सुनील कुमार कौशल के आदेश पर एडीओ कृषि अनिल कुमार सिंह व एडीओ पीपी राम भरोस द्वारा उक्त गांव में पहुंचकर हर बिंदुओं पर जांच की गई। जांच में भारी अनियमितता व सरकारी धन का दुरुपयोग ग्राम प्रधान दीप नारायण यादव व सचिव द्वारा पाया गया है, जिसकी जांच रिपोर्ट बीडीओ गोला को जांच अधिकारी द्वारा प्रेषित कर दी गई है। बीडीओ गोला ने प्रथम दृष्टया शिकायतकर्ता की शिकायत को सही मानते हुए पुनः विस्तृत जांच के लिए 17 सितंबर को पुनः जांच का समय सुनिश्चित कर दिया है। बीडीओ गोला सुनील कुमार कौशल का कहना है कि जांचोपरांत अनियमितता पाए जाने पर दोषियों के विरुद्ध नियमानुसार कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। इसके अतिरिक्त अन्य भी अनियमितता विकास कार्य में हैं, सभी अनियमितता की जांच की मांग आवेदक द्वारा किया गया था। जांच अधिकारी ने जांच कर रिपोर्ट कार्रवाई हेतु बीडीओ गोला को प्रेषित कर दिया गया, जिस पर बीडीओ गोला ने पुनः टीम गठित कर 17 सितंबर को जांच कराने का आदेश जारी किया है। मार्ग दुर्घटना में बड़हलगंज निवासी बैंक कर्मी की मौत। बड़हलगंज कोतवाली स्थानीय थाना क्षेत्र के सिधवापार गांव निवासी बैंक कर्मी की सुबह बस्ती जिले की छावनी थाना क्षेत्र के रामजानकी तिराहे पर मार्ग दुर्घटना में मौत हो गई। इसकी सूचना मिलते ही घर पर कोहराम मच गया। सिधुआपार निवासी गिरीश पांडे के 33 वर्षीय इकलौते पुत्र देवेश पांडे एचडीएफसी बैंक खलीलाबाद में असिस्टेंट मैनेजर पद पर कार्यरत थे। सुबह वह कार से संत कबीर नगर से लखनऊ जा रहे थे। बस्ती के रामजानकी तिराहे पर एक गिट्टी लदी ट्रक रामजानकी मार्ग पर जाने के लिए मुड़ रही थी। अचानक फोर लेन पर ही ट्रक का टायर फट गया। परिणाम स्वरूप ट्रक तुरंत ही रुक गया और लखनऊ की तरफ जा रही कार उससे भिड़ गई। जोरदार टक्कर से चलते देवेश पांडे की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। मौत की सूचना मिलते ही घर पर कोहराम मच गया। लगभग चार साल पूर्व उनकी शादी हुई थी। उनका एक छह माह का पुत्र है। वहीं कार में सवार राणा प्रताप सिंह, विकास भवन, संत कबीर नगर, आशुतोष शुक्ला, पुत्र अरुण शुक्ला, निवासी नियावा थाना, धानेपुर जिला गोंडा, मनीष अवस्थी, पुत्र संगम अवस्थी, निवासी घाटमपुर थाना बीघापुर, जिला उन्नाव, मनीष कुमार, पुत्र दिलीप कुमार, निवासी पक्का बारी, बिखना पहाड़ी, पटना बिहार, गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। सभी घायल एसबीआई संत कबीर नगर के कर्मचारी थे।
मनरेगा मजदूरी मांगने पर ग्राम प्रधान ने मजदूर को पीटा। गोला थाना क्षेत्र के ग्राम सभा ककरही के ग्राम प्रधान ने गाँव के ही मनरेगा मजदूर को अपनी मजदूरी मांगने पर पीटा। घटना की सूचना पीड़ित मजदूर राकेश पुत्र श्यामा ने गोला थाने पर पहुंचकर लिखित दिया, जिस पर गोला पुलिस ने ग्राम प्रधान के विरुद्ध मुकदमा दर्ज कर लिया है। पीड़ित का आरोप है कि ग्राम प्रधान मजदूरी मांगने पर जान मारने की धुड़की धमकी दे रहे हैं। इस बारे में जब हल्का दरोगा संतोष सिंह से बात किया तो उन्होंने बताया कि मामला चार तारीख का है, तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मेरठ मेडिकल कॉलेज में एमडी पैथोलॉजी परीक्षा में स्वर्ण पदक पाकर क्षेत्र का नाम रोशन किया आमोद ने। गगहा क्षेत्र के टेमा गाँव निवासी रिटायर्ड डीएसपी रामकेवल सरोज के छोटे पुत्र आमोद कुमार सरोज ने मेरठ मेडिकल कॉलेज से एमडी पैथोलॉजी की परीक्षा में गोल्ड मेडल प्राप्त कर गाँव सहित क्षेत्र का नाम रोशन किया है। आमोद के पिता रामकेवल सरोज ने बताया कि वह बचपन से ही मेधावी छात्र रहे हैं। केजीएमयू लखनऊ से एमबीबीएस करने के बाद आमोद लाला लाजपत राय मेमोरियल यूनिवर्सिटी मेरठ से पैथोलॉजी में एमडी कर रहे थे। डॉक्टर आमोद ने गोल्ड मेडल प्राप्त करने का श्रेय पिता रामकेवल सरोज, माता गुलैची देवी के साथ डॉक्टर निधि वर्मा, डॉक्टर संदीप को दिया है। उनकी इस उपलब्धि ने गाँव के प्रधान प्रतिनिधि अजय कुमार सिंह, प्रधान प्रतिनिधि अनिल पासवान, इंदल पासवान, विनोद सरोज, सुरेश पासवान, शत्रुघ्न पासवान ने खुशी व्यक्त करते हुए गाँव के लिए बड़ी उपलब्धि बताई है। स्वर्गीय दिलीप जायसवाल के आयोजित ब्रह्मभोज पर दी गई श्रद्धांजलि। भारतीय जनता पार्टी के नेता एवं उत्तर प्रदेश जायसवाल सर्ववर्गीय महासभा के प्रदेश उपाध्यक्ष राजकुमार जायसवाल बड़हलगंज निवासी के बड़े भाई स्वर्गीय श्री दिलीप जायसवाल के ब्रह्मभोज एवं श्रद्धांजलि सभा के कार्यक्रम में पूर्व मंत्री श्री राजेश त्रिपाठी सहित भाजपा के पदाधिकारी व कार्यकर्ता और गणमान्य लोगों ने इस मौके पर सम्मिलित होकर स्वर्गीय श्री जायसवाल के चित्र पर फूल माला अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। श्रद्धांजलि सभा में पूर्व मंत्री श्री त्रिपाठी जी ने कहा कि स्वर्गीय श्री दिलीप जायसवाल के आकस्मिक निधन पर हम सभी को गहरा दुख हुआ है। जायसवाल सर्ववर्गीय समाज के प्रदेश उपाध्यक्ष श्री जायसवाल ने कहा कि हमारे बड़े भाई के आकस्मिक निधन से बहुत बड़ी क्षति पहुँची है। हम लोगों को वे हमारे संरक्षक रहे जो हम लोगों की देखभाल सदैव करते थे। आज इनकी कमी मेरे सपरिवार को खल रही है। भगवान इनके आत्मा को शांति प्रदान करें, ईश्वर से मेरी यही प्रार्थना है। इस दुखद घड़ी में पूर्व मंत्री अनुपमा जायसवाल, पूर्व जिला उपाध्यक्ष कमलेश पटेल, जिला महामंत्री संजय सिंह, जिला मंत्री स्वतंत्र सिंह, जिला कोषाध्यक्ष शत्रुघ्न कसौधन, जनसेवा संस्था के अध्यक्ष महेश उमर, भाजपा नेत्री अस्मिता चंद, संजय सिंह, संतोष राय, जिला उपाध्यक्ष मऊ, आरएसएस के जिला प्रचारक संतोष विभाग संगठन मंत्री अमरजीत आकाश जायसवाल, रामदेव वर्मा, मनोज निगम, प्रशांत शाही, चेयरमैन गुलाब चंद सहित तमाम गणमान्य लोगों ने सम्मिलित होकर सामाजिक दूरी का ख्याल रखते हुए शोक संवेदना व्यक्त करते हुए दी श्रद्धांजलि। पासी सेना का मंडल अध्यक्ष महंत व उपाध्यक्ष रामकेश को मनोनीत किए जाने पर हर्ष। गोला कौड़ी राम। पासी सेना संस्थापक राजन रावत और प्रदेश अध्यक्ष संजीव कुमार वर्मा व प्रदेश सचिव संगम पासवान के नेतृत्व में बड़े हर्ष के साथ उत्तर प्रदेश में तेजी से उभरता हुआ पासी सेना में माननीय बाबू महंत पासवान ग्राम डुमरी खास ब्लॉक सरदार नगर गोरखपुर निवासी को पासी सेना का गोरखपुर मंडल अध्यक्ष और माननीय रामकेश पासवान को गोरखपुर मंडल उपाध्यक्ष पद पर मनोनीत किया गया, जिसमें उत्तर प्रदेश के पासी सेना के प्रत्येक जिले से बधाई एवं शुभकामनाएं लोगों ने दिया तथा ईश्वर से प्रार्थना किया गया कि द्वय पदाधिकारी समाज के प्रति हो रहे अत्याचार पर अपनी आवाज उठाकर समाज को आगे ले जाने का कार्य करेंगे। आदरणीय बड़े भाई लोगों को पासी सेना के पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं ने शुभकामनाओं के साथ दी बधाई। इस मौके पर प्रदेश अध्यक्ष श्री वर्मा व प्रदेश सचिव श्री पासवान ने कहा कि पासी सेना में इन लोगों को पदासीन होने पर एक नई ऊर्जा का संचार होगा। मनोनीत द्वय पदाधिकारियों ने कहा कि पासी सेना के उच्च पदाधिकारियों को मैं धन्यवाद देता हूं कि जिन्होंने मुझे इस पद के लिए काबिल समझा। मैं पासी सेना के उच्च पदाधिकारियों में बनाए गए नियमों के अनुसार कार्य करने में खरा उतरने का पूरा प्रयास करूंगा। इस मौके पर ब्लॉक प्रमुख सुनील पासवान, वीरेंद्र कुमार पासवान, ग्राम प्रधान अच्छेलाल पासवान, मंटू लाल पासवान सहित आदि गणमान्य लोगों ने पासवान शुभकामनाएं दी और उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। भोलेनाथ यादव जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के बने जिला युवा प्रकोष्ठ के जिलाध्यक्ष। गोला तहसील क्षेत्र के हाटा बाजार निवासी भोलेनाथ यादव के जिलाध्यक्ष बनाने से क्षेत्र के युवाओं में नई ऊर्जा का संचार हुआ है। उनके जिलाध्यक्ष बनने पर सोनू प्रसाद, पिंटू गौड़, आदर्श शाही, प्रद्युम्न गौड़, उमेश यादव, दीपक तिवारी, शिव सहाय शाही, नन्हे राय, राधे राय, संजीव राय ने खुशी जाहिर किया है। वहीं भोलेनाथ यादव ने हाटा बाजार में पत्रकार वार्ता में कहा कि हम पूरी निष्ठा से पार्टी को मजबूत करने का प्रयास करूंगा। सपा के मासिक बैठक में बूथ गठन पर दिया गया जोर। गोला तहसील क्षेत्र के कुरावल गांव में समाजवादी चिल्लूपार कमेटी की मासिक बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें बूथ कमेटी के गठन पर जोर दिया गया। बैठक में चिल्लूपार विधानसभा प्रभारी मिर्जा कादिर बेग ने कहा कि पार्टी के सभी वरिष्ठ नेतागण अपने अपने सेक्टर में सेक्टर अध्यक्षों को तेज करके जल्द से जल्द बूथ कमेटी का गठन कर लें और वरिष्ठ नेता व कार्यकर्ताओं के साथ सहयोग से अपने अपने बूथों का समीक्षा कर लें कि जो बूथ गांव से दूर है वहां मतदान कम होता है तो उसका नाम दें, क्योंकि चुनाव आयोग से इसका समाधान करवाया जा सके।
बैठक की अध्यक्षता करते हुए चिल्लूपार विधानसभा अध्यक्ष राजेश कुमार यादव ने पार्टी के सम्मानित कार्यकर्ताओं से कहा कि मतदाता सूची पुनर्निरीक्षण का कार्यक्रम आने वाला है, जितना जल्द से जल्द बूथ गठन होगा तभी सफलता मिलेगी। इस अवसर पर मीडिया प्रभारी संतोष तिवारी, स्वामीनाथ, अमित यादव, मोनू यादव, छोटू कनौजिया, मोहम्मद इजराइल, राजेश यादव, मोहम्मद यासीम सहित आदि कार्यकर्ता मौजूद रहे। नाबालिग का अपहरण कर अश्लील वीडियो बनाकर धमकी देने वाले गए जेल। स्थानीय थाना क्षेत्र के दो लड़कों द्वारा एक नाबालिग लड़की का अपहरण कर उसका अश्लील वीडियो बनाकर मोबाइल पर धमकी देने वाले दोनों आरोपियों को बेलघाट पुलिस ने सोमवार को गिरफ्तार कर मंगलवार को उन्हें जेल भेज दिया। बेलघाट थाना क्षेत्र के एक गांव की दलित नाबालिग लड़की को दो लड़कों द्वारा अपहरण करके छेड़खानी का अश्लील वीडियो बनाकर बाद में वीडियो को वायरल करने की धमकी देने के दो आरोपी अभिसार पुत्र इफ्तिखार निवासी जितवारपुर और लालू उर्फ रफीक पुत्र अब्दुल कलाम निवासी बेलाव उर्फ शाहपुर के खिलाफ अपहरण, छेड़खानी, धमकी, आईटी एक्ट, एससी एसटी की धाराओं में दर्ज मुकदमे में सोमवार को गिरफ्तार किया था, जिन्हें मंगलवार को जेल भेज दिया। प्रभारी दरोगा राकेश सिंह ने बताया कि लड़की को मेडिकल के लिए गोरखपुर भेजा गया है। श्री बजरंग सेना के जिलाध्यक्ष प्रिंस सिंह बने प्रदेश स्वतंत्र मीडिया प्रभारी। खजनी धार्मिक संगठन श्री बजरंग सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष हितेश विश्वकर्मा के संस्तुति पर प्रदेश अध्यक्ष मुन्ना लाल सिंह चौहान ने सोमवार को नई प्रदेश कार्यकारिणी घोषित किया, जहां खजनी के गोपालपुर निवासी व वर्तमान जिलाध्यक्ष प्रिंस सिंह नेता को प्रदेश स्वतंत्र मीडिया प्रभारी का कमान सौंपा गया है, जिससे क्षेत्र में खुशी की लहर है। इनके मनोनयन पर भाजपा नेता रत्नेश पांडे, पन्नेलाल शर्मा, सतीश उपाध्याय, डब्लू गुप्ता, आस्थानंद त्रिपाठी, सोनू पांडे, ध्रुव उपाध्याय, राममोहन सिंह, राहुल पांडे, अमित सिंह, श्रीकांत शर्मा आदि लोग मौजूद रहे। तिवारीपुर पुलिस ने लंबे समय से फरार चल रहे हत्या अभियुक्त कमरान कुरैशी के घर कराई मुनादी, नोटिस किया चस्पा। गोरखपुर तिवारीपुर थाना क्षेत्र के हत्या के मामले में लंबे समय से फरार चल रहे कमरान कुरैशी पुत्र इकराल कुरैशी निवासी जाफरा बाजार के घर पुलिस ने मुनादी कराई गई और नोटिस चस्पा किया गया। तिवारीपुर थाना प्रभारी सत्य प्रकाश सिंह ने बताया कि कमरान कुरैशी के खिलाफ तिवारीपुर थाने पर अपराध संख्या 323 2019 धारा 302, 307, 506 आईपीसी के तहत मुकदमा पंजीकृत था, जो काफी समय से फरार चल रहा है। आज आरोपी के घर पर मुनादी कराई गई है और नोटिस चस्पा किया गया। इसके बाद भी अगर आरोपी एक माह के अंदर न्यायालय अथवा पुलिस के समक्ष उपलब्ध नहीं होता है तो जल्द से जल्द कुर्की की कार्रवाई की जाएगी।
देखिए पूर्वांचल की बड़ी खबरें वीडियो मोड में। बाँसगाँव सन्देश ऐप को अभी डाउनलोड करें।